prashant kishor आप एक तरीके से बोल लीजिए कि वो राजनीतिक विशेषकार हैं, वो उनको राजनीति की बहुत अच्छी पकड़ है। तो prashant kishor ने जो बात बोली है कि वो 370 सीटें बीजेपी नहीं पार कर पाएगी, क्योंकि वो जो उनका 400 का जुमला है, और वाकई में देखा जाए बीजेपी जो 400 का जुमला करती है, ऐसा तो है नहीं कि जो सामने वाली पार्टी है, विपक्ष है, वो एकदम से कमजोर है, इतना भी नहीं है कि वो 400 में से 400 सीटें ही लेकर आएगी। तो ऐसे में prashant kishor ने जो बात बोली है वो वाकई में सच नजर आती है।
नमस्कार, आप देख रही हैं next9political byte, मैं हूं आपके साथ सिराज। आपकी बार 400 पार यह नारा बीजेपी आगामी लोकसभा चुनाव के लिए जरूर देती हुई नजर आ रही है, लेकिन क्या बीजेपी आगामी लोकसभा चुनाव में 400 सीटों का आंकड़ा पार कर पाएगी? कहीं ना कहीं अभी भी एक बड़ा सवाल है। क्या बीजेपी को इतना भरोसा है कि जिस तरीके से अभी जनता के मन में इतना विश्वास बना रखा है तो आगामी लोकसभा चुनाव में वो 400 सीटों का आंकड़ा पार कर पाएगी? इस पर कहीं ना कहीं prashant kishor ने भविष्यवाणी कर दी है और उन-, उनसे जब पूछा गया कि बीजेपी को लेकर आप क्या कहेंगे, क्या वो 400 सीटों का आंकड़ा पार कर पाएगी, इस पर prashant kishor कहते हैं कि बीजेपी का अकेले 370 सीट पार करना मुश्किल होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एनडीए का जो खेमा है वो मिलाकर देखें तो करीब 300 के करीब पहुंच सकती है, लेकिन अकेले बीजेपी 370 से ज्यादा सीटें नहीं हासिल कर सकती। मेरे साथ मेरी सहयोगी माही है, उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि prashant kishor की भविष्यवाणी, जो कि सभी पार्टियों के साथ लगभग काम कर चुके हैं, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे वो बीजेपी हो, बड़े-बड़े, अ, कह सकते हैं पार्टियों के साथ वो काम कर चुके हैं और रह चुके हैं, और अभी तक जो भी वो भविष्यवाणी करते हैं उसमें सत्यता नजर आई है और वो होता दिखता नजर आया है। तो क्या जिन्होंने, अ, अ, जिस तरीके से उन्होंने बीजेपी को लेकर भविष्यवाणी की है, इसमें कितनी सच्चाई नजर आती है?
जी, जैसा कि prashant kishor आप एक तरीके से बोल लीजिए कि वो राजनीतिक विशेषकार हैं, वो उनको राजनीति की बहुत अच्छी पकड़ है। तो prashant kishor ने जो बात बोली है कि वो 370 सीटें बीजेपी नहीं पार कर पाएगी, क्योंकि वो जो उनका 400 का जुमला है, और वाकई में देखा जाए बीजेपी जो 400 का जुमला करती है, ऐसा तो है नहीं कि जो सामने वाली पार्टी है, विपक्ष है, वो एकदम से कमजोर है, इतना भी नहीं है कि वो 400 में से 400 सीटें ही लेकर आएगी। तो ऐसे में prashant kishor ने जो बात बोली है वो वाकई में सच नजर आती है। लेकिन उन्होंने कांग्रेस को लेकर भी भविष्यवाणी की है कि उन्होंने बोला कि कांग्रेस भी 60 से 70 सीटों से ज्यादा नहीं पहुंच पाएगी। ऐसे में जरूरी नहीं है कि जो राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं उससे उनको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा, ऐसा भी नहीं है कि क्योंकि राहुल गांधी का जो राजनीतिक कैरियर रहा है अब वो कुछ साल से धीरे-धीरे पटरी पे आता हुआ नजर आ रहा है। तो जो prashant kishor ने वाकई में बात, और इसके पहले भी जो चाहे लोकसभा चुनाव हो चाहे राज्यसभा चुनाव हो, उन्होंने जितनी सीटों की बात कही है वाकई में 2 4 10 सीटें आगे पीछे होकर ही वो उनकी सारी बातें सच हुई है। इसकी वजह से उनकी बात में वजन देखा जाता है और जिसकी वजह से वो अपनी पार्टी को भी, जैसे अभी वो अलग पार्टी और अपना उन्होंने रैली भी निकाला, संगठन भी बना रहे हैं, तो उस तरीके से वो कहीं ना कहीं आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और उनकी बात का वजन भी लोगों के लिए वो दिखता नजर आ रहा है और वो जो बात कह रहे हैं वाकई में वो मुझे लगता है सही होती हुई नजर आएगी। आप।
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं prashant kishor की बातों में सच्चाई तो नजर आती है, क्योंकि जिस तरीके से वो जनता से डायरेक्ट संवाद कर रही हैं, इस वक्त करीब डेढ़ साल हो गए, सत्रह महीने हो गए और वो अभी भी कहीं ना कहीं बिहार में जन सुराज यात्रा के जरिए लोगों से संवाद कर रहे हैं, बिहार की जनता को संबोधित करते हैं और लगातार जागरूक करने का काम कर रहे हैं। ऐसा जताया जा रहा है कि आने वाले विधानसभा चुनाव 2025 में, बिहार विधानसभा चुनाव में वो जन सुराज पार्टी से कहीं ना कहीं अब एक पार्टी बनाएंगे और वो चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने बीजेपी को लेकर यह भविष्यवाणी की है, कहीं ना कहीं अब देखना होगा कि आगामी लोकसभा चुनाव में बीजेपी 400 का आंकड़ा पार कर पाती है या फिर नहीं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।